आदिन्न दाना विर्मनी सिक्खा पढ़िंस्माधियाँ आदिन्न दाना विर्मनी धम्यप्द गाथा कथा नम्बर 133, 134, 133, 134 इसकी जो कहानी है कथा है वो वह एक ही है एक कुंडधान नाम का थेर था कुंडधान नाम का भिकु कुंडधान नाम का जो भिकु था जयतवन के अंदर सावित्ति के अंदर उसके साथ मैं एक सारविक दिक्तब थी कि वो थोड़ा सा सरीर से ऐसे लगता था जैसे इस्त्री है इस्त्री जैसा और जबकि उसका जो मन था यानि जो उसका सौफ़ एर था जो उसके अंदर व्रक्तित उथा जो वेवार था वो पूरा पूरा एक नरका था तो सामाने रूप से देखने से क्योंकि जैसे इस्त्री का जो सरीर होता है वो अलग तरह का होता है और पूरुस का अलग तरह का होता है तो कुछ पिछले कारणों से जहां से सरीर बनने का आदेश आता है या जहां से मन बन कर आता है यानि जहां से जो वियाना है शरीर के अंदर प्रिवेस होता है वियाना बाहर से आता है जो software है और जो रूप है वो माबाप से आता है तो उन फाइलों में कहीं कोई थोड़ी मोडी कहीं कोई गवर हो गई पुराने जो कम है उसके हिसाब से और ऐसा अक्सर होता है कि अगर पुराने कम खराब हो तो फाइलें करप्ट हो जाती है फाइलें करप्ट होके उनमें कोई वाइरस आ जाता है या वो अधूरी फाइलें होती है और उसी के हिसाब से संरचना सरीर में बनती है इसलिए जो लोग हैं वो पैदा ऐसी अपंग होते हैं या पैदा ऐसी उनके सरीर में कोई भाग बड़ा हुआ होता है यह जो संरचना है यह जो हमारे कम है पिछले जनम के कम है या जो पहले हम जहां से हमारा सौफ्ट्रेयर ट्रांसफर हुआ है और जो मावाप से हमारे कोड आते हैं यानि कि जो फाइले मावाप से आती है जो लक्रा मावाप से आते हैं जो बीज मावाप से आता है उसमें कहीं कोई करप्शन हो जाए या उसमें कोई करप्ट हो जाए तो वो आधी अधूरी फाइल पहुंचती है, कई बार पहुंचती भी नहीं है, कई बार कुछ और पहुंच जाता है, कई बार वो गवड़ा हो जाती है ये चलता रहता है, ये भगवान बुद्ध ने, जो आज हम आसानी से समझ सकते हैं, वो भगवान बुद्ध ने उस समय समझ लिया था तो जब वो भिक्को संग के साथ में धम चारीगा के लिए जाता था, धम सिकाने के लिए जाता था, कुल धान धेर तो लोगों को ऐसा आवास होता था कि ये भिक्कों के साथ में भिक्कुनी क्या कर रही है यानि भिक्कुनी जैसी ये क्या है तो लोग उसको अधिकतर कोई भिक्कुनी समझ के ही दे दिता था जो पिंड है या धम लेता था च्योंकि भिक्कों को प्रसंद नहीं करते जादा मगर बात पहुंसते पहुंसते पसंजीत तक पहुंची और पसंजीत के पास में पसंदी के पास पहुंचने के बाद कहा कि भिक्कु एक भिक्कुनी को भी साथ लेके चारिका में जाते हैं वो इसलिए भिकुणी अलग जाती है चारिका के लिए और भिकुणी अलग है नियम है उनका साथ नहीं जा सकती है और वो जो भिकुणी है वो तो बिल्कुल पास-पास होके चल रहा है जो कुंडथान है तो थोड़ा सा जो कोतुहल का विसे है जो चिंता का विसे है जो विन जैसा हलका सा है, जैसा होता रहता है प्रक्रती के अंदर, पिछले कम के कारण, तो वो बहुत ज़्यादा भिक्कू की ईज़त करता है और अपने यहां आम मतित करता है, चारिका के लिए, धंब के लिए हैं, ये बात जब अन्य भिक्कों को पता चलती है, तो वो थोड़े से चड़ जाते हैं कि देखो हमको तो बुलाया नहीं क्योंकि अभी नैने भिक्कू है चारिका करते हैं तो थोड़ा सा इड़ सा जलन भिक्कू के अंदर क्योंकि पूरी तरह से आरत हुए नहीं है तो वहाँ उनमें कुछ अपसब्द हो जाते हैं कुछ एक दूसरे की वातलाप हो जाती है कुछ कटू वचन हो जाते हैं कुछ कड़वी बात हो जाती है जो एक दूसरे को कहते हैं तो जो कुणधान जो फेर है उसकी बारे में जब भगवान बुद्ध को ये पदा चलता है कि आज ऐसे घटा घटी, तब भगवान गुद्धी ये दो गाताएं कहते हैं, जो इस क्रिकार हैं. मावोच फरुसंग कंची वुट्टा पटी वदेयूं तंग दुखा ही सारब कथा पटी दंडा फुसेयूं तंग मावोव फरुसंग कंची का मतलब है मावोच यानि कि वोच माने होता है वचन, यानि मा माने मत करो, मत ऐसे वचन करो कैसे फरुसंग, फरुस माने होता है कठोर, कठोर वचन मत करो, कंची माने कभी भी किसी से भी, यानि किसी से भी कठोर वचन मत कहो, गुट्टा पटी वद वुत्ता माने जो कहा जा चुका है यानि जो कहने वाला है वुत्ता पटी वदेयू तंग यानि जो कहा है उसके बदले में क्या होगा पटी वदेयूंग पटी का मतलब पिर्टी वाद यानि कि वो फिर वैसा ही आपको कहेगा वदेयूंग का मतलब कहेगा तंग माने तुम् सारब कता, दुखही, दुखही का मतलब है वास्तामे निश्चित, क्या होगा ? सारब कता, सारब का मतलब होता है क्रोधाना, यानी क्रोध की जो कता माने कहना वचन, यानी जो वचन होंगे फिर बाद में, जब आप किसी की कड़वी बात पे, कठोर बात पे जवाब पिरती तो फिर वहाँ दुख्य होगा, क्योंकि जितने भी बचन होंगे, वो क्रोध से वाद विवाद से उगरता में आ जाएंगे, वालेंस वहाँ बातों में आएगी, जो जो से चीखेंगे, पटी दंडा, फुस से यू तंग, पटी दंडा का मतलब है पुस से यू का मतलब है, आपको फुस करेगा, इस पर्स करेगा, छुएगा, मिलेगा, तंग माने तुम्हें, यानि कि तुम्हें फिर बदले में उसके जो दंड मिलेगा, वो ऐसा ही मिलेगा, प्ती दंड, यानि कि क्रोध की बदले क्रोध, वो कहते हैं कि विकू, अगर आप आपस में वाद बात करोगे, करोद से बात करोगे, जोड जोड से बात करोगे, कठोर बात करोगे, कर्वी बात करोगे, तीखी बात करोगे, जो मन के लिए एफ्रिय बात होगी उसे करोगे, तो बदले में आप ये मस सोचना कि आपको कोई मिठी बात कहेगा, जैसी बात आप कहोगे, वैसा ह वानी है वैसी ही मिलेगी और फिर वो आपको चारा तरफ क्रोध रगनी और दुखी दुख देगी जो आपको बदले में इस पर्ष करेगा दुखी दुख आपको टच करेगा मिलेगा ऐसा वो कहते हैं और इससे अगली गाथा में कहते हैं सचे नेरेसी अत्तानंग तंसो उपहतो यथा ऐस पत्तोसी निब्बानंग सारभो तेने विज्जती सचे नेरेसी अत्तानंग सचे माने इस प्रकार से नेरेसी माने होता है नय इरती यानि बोलता है या बोलो यानि कि इस प्रकार नहीं बोलो अत्तानंग अपने आप से अपने आप से भी ऐसा मत बोलो कसो उपहतो यथा कसो उपहतो यथा का मतब है उपहत माने होता है, तूटा हुआ, हत माने हत्या होती है और उपहत माने जो तूटा हुआ, जो बरबाद किया हुआ होता है यानि जो बरबाद होता है, कसो माने जो कांच है जो कांसा है, कांसा बोलते हैं, कांच भी बोलते हैं जो कांसा है जब वो तूट जाता है जिस परिकार यानि के अपने आपको नेरेशी नेरेशी का मतलब इस तरह से करो इसे टूटे कांच की बिल्कुल आवाज नहीं आती है बिल्कुल मत बोलो मौन हो जाओ, साइलेंस हो जाओ जैसे टूटे हुए कांच मेंसे आवाज नहीं आती जो कांच का बरतन होता है जब तक सावुत होता है आप उसे टंकार मारोगे तो आवाज आएगी मगर अगर वो टूट जाए या कोई बरतन टूट जाए और छोटा सा टुकड़ा रह जाए तो फिर उसमेंसे कोई शब्द नहीं आता नी सब्द हो जाता है मौन हो जाता है ऐसे वो कहते है नैरेसी नै इरिती यानि की नै बोलो ऐसे हो जाओ जैसे के टूटा हुआ कांस है ऐस पत्तोसी निब्बानंग ऐस पत्तोसी निब्बानंग का मतलब है यानि कि इस तरह से निब्मान प्राप्त हो, जिस तरह से आप बलुकुल मौन हो गए हैं, कांसे के बतन की तरह है टूटे वी तरह हैं, बलुकुल जैसे आपके अंदर कोई भी टंकार नहीं है. सारब्भो तेने विज्जती सारब्भो का मतलब है जो क्रोध है क्रोध है तेने विज्जती यानि जो क्रोध है वो तुम्हारे लिए फिर विद्दमान नहीं होता विज्जत नहीं होता विद्दमान नहीं होता तुम्हारे अंदर फिर वो निबान को प्राफ्त हो जाता है इसको हम अगर दोनों कठाओं को हिंदी में सार कहेंगे तो इस पिकार है कठोर कड़वा जोर से उचा मत बोलो अगर तुम ऐसा बोलोगे तो दूसरे भी ऐसा ही बोलेंगे इससे क्रोध वाद्मिबाद निश्चित है दुख निश्चित है इसका दंड तुमें मिलेगा ही अपने आपको ऐसा मौन करो जैसे काच तूटने के बाद बिलकुल भी आवाज नहीं करता यही निबान को प्राप्त होता है या हो क्रोध तुमारे अंदर विद्वान नहीं हो इस तरह से तो आपने देखा होगा कि अगर घंटा है कोई अगर घंटे को आप चोट मारेंगे तो आवाज देता है अगर घंटा तूट जाए और उसके चोटे चोटे टुकडे हो जाए फिर आप उसमें कितना ही चोट मातरी है कोई आवाज नहीं आती इसी तरह से भगवान ने कहा है कि अपने आपको ऐसा कर लो नी सब्द कि कोई अगर कुछ वाद विवाद करे भी अगर आपको कोई उकसाए भी, आपको कोई मारे भी, कुछ कठोरवानी कहे भी तो आपकी तरफ से कोई आवाज नहीं आनी चाहिए इससे आपको निब्बान प्राप्त होता है छोटे बच्चे से अगर आप जोड से बात करेंगे तो वो जोड से बात सीखता है अगर आप चीक चीक के बोलेंगे तो आप ध्यान देंगे कि आपके सारे बच्चे चीकते हैं अगर आप बहुत आराम से बोलेंगे तो आप ध्यान देंगे कि आपके सारे बच्चे बहुत आराम से बोलते हैं यह आप वाद सारी दुनिया में होते हैं ऐसा भी हो सकता है कि मावा आप खुब चीख के बोले और बच्चा बहुत आराम से बोले ऐसा भी हो सकता है कि बच्चा बहुत चीख के बोले और मावा आराम से बोलते हो मगर अधिकतर जो नेच्रल नियम है वो यही है कि जिस तरह का वैवार आप करेंगे उस तरह का वैवा जो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भासा में कनवर्ट करके आगे बढ़नी चाहिए या प्रिंट में किताब में छापनी चाहिए या इसकी जो आडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तमाल करना च चाहिए तो आपको liberty है आपको छूट है ये सभी copyright फिरी हैं आप अपने facebook पे अपने page पे अपने tutor पे या अपने handle पे या link को कहीं भी share कर सकते हैं कहीं भी चला सकते हैं आप youtube पे चला सकते हैं अपने नाम से चला सकते हैं इसके लिए इजाजत लेने की या परमिसल लेने की ब बताते हैं हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पे कि हम इसको load कर देते हैं बाकी सारी ये पूजी आपकी है धन्यवाद संगं सडा मैं गच्षामी संगं सरैंघर गच्षामी संगं सरनं गच्षामी तोथीयं पी बुद्धं स सर padres चान्धंग सरामी दूतियंपी धम्मं मर्सेनु गच्छान। दूतियंपी धम्मं सर्नं गच्छान। दूतियंपी संदों सर्नं गच्छान। दूतियंपी सर्नं सर्नं गच्छान। ततियं पी बुद्धम सर्णं कच्छामी ततियं पी बुद्धम सर्णं कच्छामी ततियं पी बुद्धम सर्णं कच्छामी साथू, साथू, साथू कामेस मिच्च चरविर्मनी सिखापदं स्माधियामी कामेस मिच्च चरविर्मनी सिखापदं स्माधियामी कामेस मिच्च चरविर्मनी सिखापदं कामेस मिच्च चरविर्मनी कामेस मिच्च चरविर्मनी पीच चरविर्मनी